Hello everyone, आज हम अपने टॉर्ट की क्लास फोर्थ को डिस्कस करेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप DULLB entrance की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे इस कोर्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसमें टू प्लान्स हैं और इसके रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। स्टार्ट करते हैं वीडियो। टॉर्ट में आज हम रिमोटनेस ऑफ डैमेजेस एंड इसके साथ हम वाइकेरियस लायबिलिटी की बात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या होता है कि जब भी टॉर्ट में कोई लॉस होता है या कुछ भी ऐसा एक्ट होता है जिसके कुछ कॉन्सिक्वेंस, जिसका कुछ कॉन्सिक्वेंस आता है या समटाइम्स कुछ ज़्यादा ही कॉन्सिक्वेंसेस आ जाते हैं, तो यहाँ पे क्या होता है, ये जनरली प्रिंसिपल होता है। बट रिमो-, अ, कहाँ तक आप उस डैमेज को प्रिज्यूम कर सकते हो, कहने का मतलब है कि आपने कोई एक्ट किया, आप उसमें इस चीज़ को समझते हो कि हाँ मैंने ये एक्ट किया तो एक, इससे एक पर्टिकुलर डैमेज हो सकता है। बट समटाइम्स क्या होता है कि डैमेज जो है वो आपकी एक्सपेक्टेशन से बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पे ये वही है कि रिमोटनेस ऑफ डैमेज, कितनी दूर तक आप उस डैमेज को एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे जो रॉन्ग है, यहाँ पे जिसके लिए आपकी लाइबिलिटी है, तो कितने डैमेज तक आपकी लाइबिलिटी हो सकती है। तो, अ, रिमोटनेस ऑफ डैमेज में क्या है कि legal test use for deciding which type of loss caused by the breach of contract may be compensate by an award of damage. ठीक है, कौन से टाइप का जो कितना लॉस है वो इसके थ्रू कंपनसेट किया जा सकता है। तो ये काफ़ी सारे केसेस में रिलेवेंट होता है। तो जब कोई भी रॉन्ग उसको कॉन्स्टिट्यूट, जब कोई रॉन्ग कॉन्स्टिट्यूट होता है तो यहाँ पे उसके समटाइम्स हम देखते हैं काफ़ी सारे, अ, कॉन्सिक्वेंसेस आते हैं। समटाइम्स एक कॉन्सिक्वेंस आता है, सम, अ, समटाइम्स क्या होता है सीरीज ऑफ एक्ट होती है, यानी कि आपने एक साथ कई सारे एक्ट कर दिए तो यहाँ पे जो डैमेज है वो प्रॉक्सिमेट भी हो सकता है, माइट बी रिमोट भी हो सकता है और टू रिमोट भी हो सकता है, जिससे आप नहीं एक्सपेक्ट कर सकते। ठीक है, तो यहाँ पे इसको समझने के लिए हम एक इलस्ट्रेशन देखते हैं। एक्चुअली एक केस है, तो इस केस को देखते हैं हम। The defendant servant negligently left a house when unattended in a crowd street. Highness versus, uh, जो हार्वुड का केस है, इसमें क्या होता है कि डिफेंडेंट का जो सर्वेंट होता है ना, वो क्या करता है, नेग्लिजेंटली हॉर्स की वैन है, यहाँ पे हाउस नहीं है, ये हॉर्स है, ठीक है, हॉर्स वैन जो है वो एक रोड पे छोड़ के चला जाता है जहाँ पे पुलिस स्टेशन भी होता है पास में, बच्चों का स्कूल भी होता है। ठीक है, तो उसमें से एक बच्चा क्या करता है, वो एक बच्चा उस हॉर्स वैन पे, आ, एक पत्थर मार देता है, जिसकी वजह से, आ, बेल्ट पे बोल्ट जो होता है जिससे वो हॉर्स उससे अटैच्ड होते हैं, तो जिसकी वजह से हॉर्स खुल जाते हैं और यहाँ पे क्या होता है कि वो भागने लगते हैं और पुलिस इस यहाँ पे, आ, जो भी विमेन और चिल्ड्रन है उनको बचाने के लिए वर्किंग ऑन ड्यूटी होती है पुलिस, वो रेस्क्यू एक्ट में लग जाती है, जिसकी वजह से पुलिस को जो है वो इंजरी हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है डिफेंस कहता, डिफेंडेंट कहता है कि ये जो बहुत ज़्यादा रिमोट रिमोटनेस है कॉन्सिक्वेंसेज में, मैं इसको नहीं प्रिज्यूम कर पाता, ठीक है। तो दैट इज़ यहाँ पे क्या है, मिसचीफ किसके थ्रू हुई है, मिसचीफ हुई है यहाँ पे चिल्ड्रन के थ्रू, ठीक है। और ये जो यहाँ पे पूरे केस में क्या है कि जो नेग्लिजेंट सर्वेंट के थ्रू वो बहुत ज़्यादा रिमोट कोर्स थी। तो हालांकि इसके डिसीजन क्या है वो हमें अभी इस पर नहीं जाना, हमें सिर्फ रिमोटनेस समझने के हम किस लेवल तक समझ सकते हैं। ये तो इस केस की बात थी, लेकिन अब मैं आपको यहाँ पे एक इलस्ट्रेशन बताऊंगी जिस इलस्ट्रेशन से आप बहुत अच्छे से इस कॉन्सेप्ट को समझ जाएंगे। जैसे मान लीजिए एक पर्सन जो है, आप बस इसमें कुछ रोल होंगे, आप उन रोल्स को ध्यान रखिएगा। एक पर्सन जो है, यहाँ पे एक पर्सन है, वो ड्राइव कर रहा होता है और वो एक गर्ल को क्या कर देता है, हिट कर देता है। अब इसके चेन को समझिएगा, हिट कर देता है फुटपाथ पे, जिसकी वजह से गर्ल जो है वो गर्ल की साइकिल या जिस पे भी वो हो रही होती है वो गिर जाती है और उसकी फिंगर पे लग जाती है। और उसके साथ ही यहाँ पे एक दूसरा आ, क्या होता है, जो साइकिल पे ये वाला मैन भी होता है, ये भी गिर जाता है, इसकी वजह से चोट लगती है इसको। दोनों के आपस में जो है वो आ, दोनों आपस में क्या होते हैं, एक दूसरे से टकरा जाते हैं और दोनों को लग जाती है। मेन गलती पहले इसकी होती है। उसके बाद क्या होता है कि जब लड़के का भी बैलेंस डिस डिसबैलेंस हो जाता है तो वो जाके एक फ्यूल टैंकर से टकरा जाता है। फ्यूल टैंकर से जब वो टकराता है तो जो टैंकर का ड्राइवर होता है वो खुद को बचाने के चक्कर में क्या करता है कि वो इस दूसरी साइकिल की तरफ क्या कर देता है, यहाँ पे दूसरी साइकिल की तरफ टक्कर मार देता है। बट जैसे ही वो टक्कर मार रहा होता है खुद को बचाने के चक्कर में दूसरी तरफ जाता है तो जो उसका फ्यूल होता है सारा वो ज़मीन पे गिर जाता है, ठीक है। और इसके साथ ही ज़मीन पे गिर जाता है और यहाँ पे एक रिवर का जो होता है साइड में जो ग्रिल्स लगी होती हैं और उसकी वजह से वो टूट जाता है और रिवर में भी पानी मिक्स हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे जो चेन शुरू होती है इस पर्सन से, क्या इस पर्सन ये पूरे लॉस के लिए, ठीक है, पूरा जो डैमेज हुआ है, क्या ये पर्सन लाइबल है? ये पर्सन लाइबल सिर्फ किसके लिए होगा कि इसकी वजह से जो इंजरी इस गर्ल को हुई है, ठीक है, इसकी वजह से जो इंजरी इस गर्ल को हुई है और जो ये साइकिलिस्ट था, ये जो चला रहा था, इसके लिए ये पूरा एक्ट जो है समझ, पूरा एक्ट प्रिज्यूम करना कि ऐसा ऐसा लॉस भी हो सकता है, बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो इस चीज़ को वो प्रिज्यूम नहीं कर पाता। और इसमें जो ट्रक ड्राइवर है, अगर हम ट्रक ड्राइवर के लॉस के लिए देखें तो ट्रक ड्राइवर का जो लॉस था वो रिमोट था। रिमोट यानी कि हम उसको ए प्रिज्यूम नहीं कर सकता, ए उसके लिए लाइबिलिटी नहीं हो सकती, और ए जो है वो ए के लिए प्रॉक्सीमेट भी नहीं था कि वो उस चीज़ को प्रिज्यूम करे। तो यहाँ पे जो नेग्लिजेंस की अकाउंटेबिलिटी बनती है वो यहाँ पे ए की तरफ से नहीं बनती है। तो ये जो पूरा एक्ट था ये रिमोटनेस में था, इसमें कोई एक पर्सन इतने ज़्यादा लॉस के लिए क्या कर सकता है, वो नहीं सोच सकता कि इतना ज़्यादा लॉस हो जाएगा। अब इन सब चीज़ों को समझने के लिए यहाँ पे हम देखते हैं कि किस तरह से उसको डिटरमाइन करेंगे लाइबिलिटी होगी या नहीं। तो हमें देखने होंगे दो टेस्ट। पहला जो टेस्ट है रीजनेबल फोरसाइट का टेस्ट है। इसमें क्या होता है कि जो रॉन्गफुल एक्ट एक पर्सन कर रहा है तो उसमें एक रीजनेबल पर्सन जो है वो उस चीज़ को प्रिज्यूम कर सकता है, फोरसीन कर सकता है कि कितना लॉस हो सकता है, ठीक है। बट उस मार्जिन के लॉस से अगर ज़्यादा लॉस होता है तो वो रिमोट हो जाता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जैसे मैं किसी को थप्पड़ मार दूँ, अब किसी को एक पर्सन को थप्पड़ मारने से उसके सर में खून नहीं निकलेगा, उसको बहुत ज़्यादा डैमेज नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि ये रिमोटनेस है, अगर मैं किसी को थप्पड़ मार रही हूँ तो उसके गाल पे लाल हो जाएगा या इस तरह से कुछ हो जाएगा। लेकिन अब वहीं अगर इस किसी को मैं हल्का सा थप्पड़ मारूँ और वो वहीं पे गिर के बेहोश हो जाए, उसके सर में कुछ हो जाए, ये कुछ हो जाए, तो यहाँ पे ये रिमोटनेस है, मैं इसको प्रिज्यूम नहीं कर सकती कि थप्पड़ से इस तरह से किसी को कुछ हो सकता है। तो यहाँ पे क्या है कि ये रिमोटनेस जो है, रीजनेबल फोरसाइट, इसको समझना होगा। और दूसरी चीज़ है डायरेक्टनेस। डायरेक्टनेस क्या है कि एक पर्सन की लाइबिलिटी बदलती है सारे डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंसेस के लिए। जैसे अभी हमने जो एग्जांपल देखा उसमें जो एक पर्सन था उसकी लाइबिलिटी खाली उस गर्ल के लिए बनेगी जो गर्ल को फिंगर में चोट लगी, लेकिन बाकी सारी जो चेन थी उस सभी के लिए लाइबिलिटी नहीं बनेगी। उसका जो रॉन्गफुल एक्ट था चाहे वो फोर्सिंग कर सकता था या नहीं कर सकता था, बट जो डायरेक्टली लॉस हुआ है लाइबिलिटी सिर्फ उस लॉस के लिए बनेगी। तो यहाँ पे ये बहुत ही ये जो रिमोटनेस है, ये रिमोटनेस जो है टॉर्ट में इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ ही यहाँ पे जो है ये एंट्रेंस पर्सपेक्टिव के लिए इतना ही इंपॉर्टेंट है। सेमेस्टर पर्सपेक्टिव के लिए डेफिनेटली केसेस थियरीज हैं, बट एंट्रेंस के लिए इतना ही है। इसके बाद हम एक छोटा सा टॉपिक करेंगे, इसके बाद हम टॉर्ट की एक क्लास और लेंगे और उसमें आपका जो टॉर्ट में जितना बचा खुचा है, स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी, एब्सोल्यूट लाइबिलिटी, रायलैंड का केस जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब चीज़ें हम करेंगे। ओके, तो अब हम देखते हैं यहाँ पे vicarious liability. Vicarious liability generally हम देखते हैं कि एक पर्सन जो है वो अपने एक्ट के लिए लाइबल होता है कि मैंने जो गलती करी है definitely I will pay for the pay for my act, ठीक है। बट यहाँ पे क्या है कि जब एक पर्सन दूसरे के एक्ट के लिए लाइबल होगा, ठीक है, जब एक पर्सन दूसरे के एक्ट के लिए लाइबल होगा वो क्या है, वाइकेरियस लाइबिलिटी। Qui facit per enim facit per se, this is a legal maxim. एक ये लीगल मैक्सिम है जो वाइकेरियस लाइबिलिटी के अंडर है और इसकी मीनिंग क्या है कि एक पर्सन जो है जो एक्ट कर रहा है दूसरे पर्सन के बिहाफ पे, और वो माना जाएगा कि वो खुद के लिए एक्ट कर रहा है। एक बार में जिनको नहीं समझ में आया या हो सकता है ना आया हो, हम देखते हैं इसको। एक प्रिंसिपल है, उसका एजेंट है, ठीक है। अब एजेंट का काम क्या होता है, प्रिंसिपल के बिहाफ पे काम करना। तो एजेंट जो भी काम करेगा उसके लिए प्रिंसिपल लाइबल होगा, या प्रिंसिपल ने मान लो एक ऑथोराइज कर रखा है कि तुम्हें जाके वहाँ पे डील फाइनल करनी है, ठीक है, ये इस डील की रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम्हारी है, या कोई भी काम पर्टिकुलर दे दे उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम्हारी है। ऐसे केसेस में एक का ए जो, जो भी कुछ काम करेगा उसके लिए बी लाइबल होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, इसमें क्या है, he who does an act through another, जो किसी के थ्रू एक्ट कर रहा है, is deemed in law as doing it himself, कि वो खुद के लिए कर रहा है। ऐसे केस में क्या होगा कि ये दोनों ही पर्सन जो हैं वो क्या हो सकते हैं, लाइबल हो सकते हैं। अब मान लीजिए ए जो है वो पी की गाड़ी चला रहा है, ए जो है वो पी की गाड़ी चला रहा है, और यहाँ पे जो पी ने ए को अपॉइंट कर रखा है गाड़ी चलाने के लिए, और यहाँ पे during the course of employment, काम करने के दौरान अगर बी किसी को ठोक दे, ठीक है, और रोड पर किसी को ठोक दे या किसी को चोट मार दे, एक्सीडेंट कर दे, इस केसेस में क्या, इस केस में क्या होगा, पी की लाइबिलिटी बनेगी और ए की लाइबिलिटी भी बनेगी। तो यहाँ पे वाइकेरियस लाइबिलिटी में क्या होता है कि आप यहाँ पे वाइकेरियस लाइबिलिटी में तीन रिलेशंस हम देखते हैं। एक तो पार्टनर्स, अगर दो पार्टनर्स हैं, अ, तो दोनों पार्टनर्स क्या होंगे, यहाँ पे दोनों पार्टनर्स में से अगर एक पार्टनर कोई एक्ट करता है तो दूसरा पार्टनर उसके एक्ट के लिए लाइबल होगा, ठीक है। इसमें एक एक पार्टनर दूसरे पार्टनर के लिए कैसे लाइबल होगा, अगर दोनों ने पार्टनरशिप में कोई फर्म खोली है या पार्टनरशिप में कोई फर्म नहीं भी खोली, कुछ इन्वेस्टमेंट किया, कुछ भी किया है, एनीथिंग, कुछ भी पार्टनरशिप में है, तो एक पार्टनर दूसरे पार्टनर के एक्ट के लिए लाइबल होगा, चाहे वो लॉसेज हो चाहे वो बेनिफिट हो। और इसके साथ यहाँ पे मास्टर और जो एजेंट है, ठीक है, अ, मास्टर और यहाँ पे सर्वेंट होता है, प्रिंसिपल और एजेंट जो है उनके बीच में वाइकेरियस लाइबिलिटी होती है। वाइकेरियस लाइबिलिटी में बहुत ही जनरली बस इतना जानना ज़रूरी है। और इसमें जो है यहाँ पे एक चीज़ और है कि मास्टर और सर्वेंट के बीच में जो रिलेशन है और जो प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में रिलेशन है वो लॉफुल और पूरी तरह वैलिड होना चाहिए। और जिस वक्त ये, अ, जिस वक्त जो भी एक्ट पर्टिकुलर एक्ट हुआ है उस वक्त उनकी जो रिलेशनशिप है वो मेंटेन होनी चाहिए, और इसमें ही तभी जो है वो वाइकेरियस लाइबिलिटी बनती है। So that's all for today, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.